हाय दोस्तों, गुड गुड मॉर्निंग। आज का टॉपिक है प्रकाश मैनेजमेंट से प्रकाश का टॉपिक लाए हैं। आपको टॉपिक पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर इसमें क्वालिटी जैसे कि अक्षर समझ में ना आता हो तो इसकी क्वालिटी चेंज कर देंगे तो अक्षर क्लियर दिखाई देने लगेगा। चलते हैं टॉपिक की ओर। तो टॉपिक क्या है आज का? प्रकाश है। तो प्रकाश को दो भागों में बांटा गया है, प्राकृतिक प्रकाश और कृत्रिम प्रकाश। तो प्राकृतिक प्रकाश आप लोग जैसा कि जानते ही हैं कि सूर्य का जो प्रकाश है, जैसे चंद्रमा का जो प्रकाश, तारे का प्रकाश, ऐसा जो प्रकाश दिखाई देता है वो प्रकृति का ही बनाया गया प्रकाश है। तो इसे क्या कहेंगे? प्राकृतिक प्रकाश कहेंगे। लेकिन जो कृत्रिम द्वारा है, जैसे कि ट्यूबलाइट है, मोमबत्ती है, लैंप है, बल्ब है, यह सब मानव के द्वारा बनाया गया है। इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें हैं, मतलब इलेक्ट्रॉनिक द्वारा ये बनाया गया है, तो क्या है ये कृत्रिम में आएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। डॉक्टर मेटजर मेट जगर के अनुसार ये क्या कहते हैं, इनके बारे में तो जानते हैं। हमारी 25% शक्ति सामान्य दृष्टि और उचित प्रकाश रहते हुए भी देखने में खर्च होती है। इनका कहना है कि हमारे पास 25% शक्ति सामान्य दृष्टि से और उचित प्रकाश रहते हुए भी देखने में खर्च होती है। उचित भी ज़्यादा प्रकाश है तो भी देखने में क्या होता है, दृष्टि पर प्रभाव पड़ता है। तो हमारी शक्ति क्या है, 25% खर्च होती है। आगे चलते हैं, प्रकाश क्या है, प्रकाश के बारे में देखते हैं क्या बताया गया है। तो प्रकाश एक स्वयं अदृश्य पदार्थ है। प्रकाश एक स्वयं अदृश्य पदार्थ है। प्रकाश को हम क्या कर, प्रकाश में हम देख सकते हैं लेकिन प्रकाश को नहीं देख सकते। उसे हम किसी वस्तु पर पड़ते, किसी उस पड़ते उसके प्रतिबिंब से ही देख सकते हैं। जैसे हमने कहा है कि प्रकाश को कैसे देखेंगे, मतलब प्रकाश को, प्रकाश कहीं पड़ेगा तो हम देखेंगे, और वैसे हम प्रकाश को देख नहीं सकते, वो अदृश्य होता है। किसी वस्तु पर जब उसका light जाता है, प्रकाश जाता है तो चमकता है, तो लगता है कि हाँ ये प्रकाश है, तब हमें दिखाई देता है। यह एक तरह की ऊर्जा है जो हमें दृष्टि देती है। हल्के रंग प्रकाश को परावर्तित कर देती है। हल्के रंग को क्या करती है, प्रकाश हमें परावर्तित कर देती है, जिससे कि कोई वस्तु सफ़ेद या हल्के रंग की दिखाई देती है। उसे प्रकाश पड़ने जैसे कलर एक ही हो, कलर एक हो, प्रकाश का जो प्रकाश अलग-अलग तरीके से पड़े तो उसका रंग क्या होता है, अलग-अलग तरह के दिखाई देते हैं। इस तरह कहा गया है कि हल्के रंग प्रकाश को परावर्तित कर देती है, कहा गया कि रंग तो वही है, लेकिन फिर भी जो प्रकाश पड़ रहा है, अगर हल्का रंग है तो उसे परिवर्तित उसको बदल देती है। लेकिन जिससे कोई वस्तु पर सफ़ेद या हल्के रंग की दिखाई देती है, जिससे कि कोई वस्तु जैसे सफ़ेद रंग या हल्के रंग की दिखाई देती है तो गहरे रंग का प्रकाश को अवशोषित कर लेती है। जब जैसे गहरे रंग का प्रकाश जब अवशोषित करती है तो हमें सफ़ेद और हल्के रंग दिखाई देती है, जिससे कि कोई वस्तु काली या गहरे रंग की दिखाई देती है। जब प्रकाश का अवशोषण करती है कोई वस्तु तो हमें काले रंग की कलर दिखाई देती है, काले व गहरे रंग की। फिर आते हैं उसके आगे प्रकाश की आवश्यकता क्या है उसके बारे में जानते हैं। तो प्रकाश क्या है, इसे तीन भागों में बांटा गया है। उसकी आवश्यकताओं को कार्य के आधार पर है, सुरक्षा और उसकी सुंदरता। तो क्या कार्य है, सुरक्षा है और उसकी सुंदरता है। आगे देखते हैं कि कार्य क्या है। तो कार्य जैसे पढ़ाई है, रसोई घर में कार्य आदि हैं, ऐसे कार्य करती हैं तो इसका जो पढ़ाई करते हैं या घर के कार्य करते हैं तो इन तरह कार्यों के लिए प्रकाश अलग तरीके से, जैसे कि बल्ब है तो ट्यूबलाइट है तो पढ़ाई के लिए ट्यूबलाइट लगा लिए। रसोई घर में नॉर्मली प्रकाश की ज़रूरत पड़ रही है तो उसमें बल्ब लगा लिए। तो कार्यों के आधार पर इनकी आवश्यकताएँ पड़ती हैं। तो सुरक्षा तो सीढ़ियों पर लाइट का होना, दरवाजे जैसे कि हम अंधेरे में तो जा नहीं सकते, रात को तो मुझे लाइट की ज़रूरत पड़ती है, इसलिए जैसे रूम में, बालकनी में, सीढ़ियों पर, इन सभी जगहों पर लाइट का होना, दरवाजे पर आदि जगहों लाइट का होना हमारे लिए सुरक्षाजनक माना जाता है। तो सुंदरता क्या है? घर को सजाना, दीपावली, त्यौहार आदि, जन्मदिन, शादी। तो देखिए, जो हम ट्यूबलाइट पढ़ाई के दौरान यूज़ करते हैं या तो बल्ब यूज़ करते हैं, वो घर को सजाने के काम में नहीं आता है। उससे हाई पावर के लाइट होते हैं, जैसे कि स्टेज सजा जाता है या तो कोई त्यौहार है या तो शादी है, तो उनका जो लाइट होता है, बड़े बड़े फोकस जो होते हैं, वो अलग तरीके से उसकी सुंदरता ही अलग होती है। जैसे जन्मदिन पे रंग कलरफुल जैसे बल्ब लगाए जाते हैं, उसकी सुंदरता अलग होती है। दीपावली पे देखेंगे झालर जो लगी जाती रहती है, उस पर रंग बिरंगे बल्ब छोटे छोटे जलते हैं, उनकी सुंदरता अलग होती है। इस तरह घर को सजाना, दीपावली दीपावली त्यौहार, शादी, जन्मदिन पर तो जो अलग अलग तरीके से प्रकाश लगाए जाते हैं या लाइट की व्यवस्था की जाती है, वो सुंदरता के अंतर्गत आती है। कुछ अन्य कारण क्या हैं, जैसे कि आराम दे, दे देना, प्रदान दृष्टि प्रदान करना, बल देना, निराशा दूर करना। कुछ मतलब बल्ब का प्रकाश ऐसा हो कि जैसे मेरे आँख को आराम मिले, हमारे दृष्टि को कोई प्रॉब्लम ना हो, जैसे देखने में कोई चकाचौंधी ना दिखे, और उसे बल देना, निराशा को दूर करना। कभी कभी होता है ज़्यादा लाइट फेस पे पड़ने से भी क्या होते कि माइंड क्या होता है कि निराश हो जाता है, मतलब एक चिड़चिड़ापन हो जाता है कि जल्दी बंद करो, इसे हटाओ। ऐसे ही कुछ ऐसे अन्य कारणें होती हैं तो light का प्रकाश, जो प्रकाश का प्रभाव है, देखने को मिलता है। इसलिए light सब कार्य के आधार पर, सुरक्षा के आधार, सुंदरता के आधार पर लगाई जाती है। तो प्रकाश के स्रोत क्या हैं, आगे के देखते हैं। प्रकाश के तीन स्रोत बताए गए हैं, जल, जलने द्वारा, ताप दीप्त द्वारा और विद्युत डिस्चार्ज द्वारा। तो जलने द्वारा क्या है, लैंप है जिसे हम जलाते हैं, दिया है, अग्नि है, मोमबत्ती है, जलने पर पीली नारंगी कलर, नारंगी, तो जैसे लैंप है वो हम लोग ये सब जलने के द्वारा है जो हम जलाते हैं। दिया भी जलाते हैं, दिया में मिट्टी का तेल वाला जो दिया वो भी जलाया जाता है, और इसमें जैसे भगवान की पूजा की जाती है और सरसों का तेल घी डाल के वो भी दिया अग्नि है, जैसे आग जल रही मोमबत्ती है, और कोई भी जैसे कुछ जलने पे जो पीली लौ निकल रही हो, ये क्या है, जलने के द्वारा है, ठीक। ताप दीप्ति जैसे बल्ब के द्वारा बताया गया है, तो प्राकृतिक है और विद्युत है। तो आपको ऊपर बताएँ कि दो प्रकार से बताया गया है, प्राकृतिक और विद्युत। तो प्राकृतिक है सूर्य का प्रकाश, ये प्राकृतिक है, ये नेच-, ये नेचुरलिटी है, इसे कोई बदल नहीं सकता। लेकिन विद्युत का जो प्रकाश है, इसे ये ट्यूबलाइट है, बल्ब है आदि, इनकी डिजाइनिंग चेंज कर दी जा सकती है, इसके प्रकाश को कम ज़्यादा कर दिया जो उसकी light होती है। तो ये सब क्या है, ये विद्युत प्रकाश के अंतर्गत आते हैं, ट्यूबलाइट, बल्ब आदि। अब आते हैं, देखते हैं कि विद्युत डिस्चार्ज द्वारा, तो ये गैस या वाष्प द्वारा होता है। क्या है ये, विद्युत डिस्चार्ज द्वारा गैस या वाष्प द्वारा होता है इसका प्रकाश। अब आगे देखते हैं विद्युत डिस्चार्ज द्वारा क्या होता है। फ्लोरेसेंट, फ्लोरेसेंट light क्या है देखते हैं। इसमें ट्यूब मर्क्यूरी वे, वेपर से भरी होती है। ट्यूब के अंदर क्या होता है, ट्यूब के अंदर का भाग, ट्यूब के अंदर, ट्यूब के अंदर का भाग विशिष्ट पाउडर से आच्छादित होता है। जब ट्यूब के दोनों ओर के कैथोड वाष्प को क्रियाशील करते हैं तो फ्लोरेसेंट प्रकाश उत्पन्न करने लगता है। यह नलीदार, सी-, सीधी वृत्ताकार, यू आकार आदि में होता है। इसका प्रयोग सज-, इसका प्रयोग सजावटी स्थान, किचन आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। यह महंगी है लेकिन टिकाऊ है। आगे चलते हैं, सेकंड है नियान प्रकाश। क्या है, होटलों में, रेस्टोरेंट में ऐसे प्रकाश देखने को मिलता है।
इसे कोल्ड कैथोड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इसका प्रयोग साइन बोर्ड बनाने में, साइन बोर्ड बनाने में प्रयोग किया जाता है। क्या है? साइन बोर्ड बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। यह किसी भी आकार में ढाला जा सकता है। कमरे में अत्यधिक चमक व उत्तेजना के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। अक्सर देखा जाता है कि होटलों, होटल में और रेस्टोरेंट में जो प्रकाश होता है उसकी उस हिसाब से बल्ब लगाया जाता है कि उसमें क्या हो कि चमक, उत्तेजना का इसका जो प्रयोग है वो अत्यधिक हो, light हो रूम में। आगे चलते हैं क्वेश्चन टॉपिक के कुछ आधुनिक प्रकार के स्रोत हैं। ये क्या है? पहला ऑरेंज बल्ब है, फिर सोडियम एंड वेपर लैम्प है, हाई प्रेशर मर्क्यूरी लैंप है, फिर लो प्रेशर लैंप है। अब आगे चलते हैं टॉपिक की ओर। प्राकृतिक प्रकाश क्या है? तो दो तरह से है, प्राप्ति प्राप्ति है और बचाव है। तो प्राप्ति के लिए क्या है? खिड़की, दरवाजे, रोशनदान, ये प्राकृतिक के अंतर्गत प्राप्ति से आप क्या ले सकते हैं? प्रकाश। खिड़की, दरवाजे, रोशनदान, धरातल, समतल, हल्के रंग ज़मीन, वस्तुओं की कम संख्या, हल्के रंग के पर्दे, दर्पण का प्रयोग। प्राकृतिक की ये सब प्रकाश, जैसे कभी खिड़की लगा तो खिड़की जो आप बाहर का प्रकाश वो अंदर आता है तो वो नेचुरल है, प्राकृतिक द्वारा है। दरवाजे से भी प्रकाश आता है, कभी ज़्यादा तेज़ धूप होती तो अंदर रूम में भी प्रकाश ज़्यादा दिखता है। और रोशन रोशनदान से भी कभी होता है, रोशनदान से भी प्रकाश आता है। धरातल है, समतल, हल्के रंग के जैसे ज़मीन पे जब प्रकाश पड़ता है तो क्या होता है कि रूम पर जो light जाती है रूम के अंदर, वो आ, क्या होता है कि सूर्य के प्रकाश के हिसाब से रहती है। वो तेज़ धूप है तेज़ प्रकाश रहेगा, हल्की धूप तो हल्की रहेगी। हल्के रंग के पर्दे, अगर पर्दे भी हल्के रंग की है तो धूप के जो धूप पड़ता है ज़मीन पे उससे हल्के रंग के जो भी प्रकाश पर्दे से अंदर जाएंगे। दर्पण कभी शीशे का भी प्रकाश होता है, अगर शीशे पे कहीं से light पड़ती है तो उसका प्रकाश रूम में बहुत तेज़ प्रकाश दिखाई देता है। बचाव, धरातल गहरे दानेदार है, मतलब दान धरातल गहरे दानेदार, वस्तुओं की संख्या, गहरे रंग के पर्दे, इन सब का बचाव करना चाहिए। जो धरातल गहरे रंग का वो दानेदार और वस्तुओं की संख्या, अगर रूम में भी वस्तु की ज़्यादा संख्या तो भी प्रकाश कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। गहरे रंग के पर्दे, ज़्यादा भी गहरे रंग के पर्दे हैं तो भी अंदर प्रकाश प्रवेश नहीं कर पाता है।
कृत्रिम प्रकाश व्यवस्था कैसा है? प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष। तो देखते हैं प्रत्यक्ष के अंतर्गत क्या आता है, अप्रत्यक्ष के अंतर्गत क्या आता है। तो एंगुलर light क्या होता है? कोणीय प्रकाश होता है। फिर आई बल्ब light होता है, सीलिंग, जो सीलिंग छत जैसे कहते हैं फ्लोर, फ्लोर नहीं जैसे कह सकते हैं उस पर छत जो ऊपर वाला पोर्शन होता है, रूम के ऊपर वाले पोर्शन, वो सीलिंग, सीलिंग पर लगा होता है क्या? Eye light, eye bulb light. Spot eye, हाँ, स्पॉट light क्या होता है? एक जगह फोकस करना। ट्रैक light क्या होता है? किसी चीज़ का पीछा करना। डाउन light क्या होता है? लैंप झुकी हुई हो। शेड light क्या होता है? जैसे इस तरह से light है और इसका प्रकाश नीचे से नीचे पड़ रहा है, लेकिन उस नीचे वाले प्रकाश से रूम में हल्का प्रकाश शेडो देता है। आगे चलते अप्रत्यक्ष में क्या है? डिफ्यूज light, कपड़े, प्लास्टिक का आवरण और कम कंपोसाइट light, ये क्या है? जो light प्रयोग करते हैं सभी लोग, डॉक्टर वॉक्टर जो light यूज करते हैं वो कंपोसाइट light है। फिर कन कंसलाइट है, तो इसमें ये क्या है? अदृश्य प्रकाश जो दिखाई नहीं देता है। अब आते आगे आते हैं बल्ब के बारे में जानते हैं। ये बल्ब का फिगर है, देखिए ये नीचे वाला जो पोर्शन ये विद्युत है, इसके ऊपर वाला जो थोड़ा सा चौड़ा वाला पोर्शन ये ताप दीप्त बल्ब है। फिर ये जो यहाँ से इस तरह स्प्रिंग रहता है उसको कहते हैं टंगस्टन धातु, ये ताप सहने की इसमें क्षमता होती है। अब देखते हैं मोतिया बल्ब, पर्ल बल्ब, ये क्या है? कांच का दुधिया बल्ब अपारदर्शी होता है, प्रकाश में चुभती नहीं है, आ, प्रकाश जो है आँख में चुभती नहीं है। नेक्स्ट topic है, पॉइंट है गुलाबीपन वाला प्रकाश बल्ब, गुलाबीपन वाला बल्ब। तो पिंक टिंटेड बल्ब क्या है? तो फिलामेंट हरे नीले रंग को अवशोषित कर लेता है। कौन सा कलर ये अवशोषित करता है? हरे व नीले रंग का, जिससे कि प्रकाश गुलाबी दिखाई देने लगता है और बल्ब की ऊपर परत एनेमल भागों में बनी है। तो गुलाबी रंग का जैसे कि तो हरे और नीले रंग को क्या करता है? अवशोषित कर लेता है। फिर उसके बाद जो प्रकाश दिखाई देता है वो हल्के गुलाबी रंग का प्रकाश दिखाई देता है और बल्ब के ऊपर जो होता है इनेमल भाग का बने होते हैं। आगे पॉइंट है सोडियम बल्ब, वाष्प बल्ब, इसमें नियान गैस भरी जाती है। सोडियम प्लस नियान के प्रयोग के कारण प्रकाश व पीला लालपन पर होता है। जो सोडियम वाल्व बल्ब है इसमें नियान गैस भरी होती है, इसमें क्या मिला होता है? सोडियम प्लस नियान का प्रयोग करके इस प्रकाश का बनाया जाता है तो पीला प्रकाश होता है और लालपन लिए होता है। इसका प्रयोग सड़क व पार्क आदि में किया जाता है।
आज के लिए इतना ही। अगर आप लोग को ये टॉपिक पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.